नमस्कार, सुप्रभात। आप सभी का दिन शुभ एवं मंगलमय हो। स्वरूप आयुर्वेदिक क्लिनिक के रोजाना के सुविचार के पथ्य अपथ्य की इस श्रृंखला में आज दिनांक 9 मार्च 2021 को हम आपसे बात करेंगे एक बेहद कॉमन सिम्टम या फिर एक बेहद कॉमन डिजीज़ मूत्रक्रच्छ, यानी कि जिसे हम डिस्यूरिया भी कहते हैं या फिर जिसे पेनफुल मिक्चुरेशन कहा जाता है, यूरिन पास करने में जिसमें दिक्कत होती है होती है या फिर यूरिन में जिसमें जलन होती है, इसके पथ्य और अपथ्य के बारे में, यानी कि इस कंडीशन में क्या सेवन करना हितकर है और क्या सेवन करना अहितकर है, उसके बारे में आज हम आपसे बात करेंगे। एक्चुअल में जो मूत्रक्रच्छ या डिस्यूरिया होता है ये एक बेहद कॉमन सिम्टम होता है जो कभी-कभी तो हमारे सामने एक किसी अंडरलाइंग पैथोलॉजी यानी कोई डिजीज़ के एक सिम्टम के रूप में सामने आता है और या फिर कभी-कभी जो है ये एक कंप्लीट डिजीज़ के रूप में भी हमारे सामने होता है। एंड इवन कहने के लिए तो एक छोटा सा सिम्टम होता है ये, लेकिन पेशेंट यानी मरीज़ के डेली रूटीन को ये बहुत हद तक अफेक्टेड कर देता है। पेशेंट इसमें इरिटेट होने लग जाता है और जल्द से जल्द इससे छुटकारा पाना चाहता है। कभी-कभी तो ये कंडीशन भी हो जाती है कि ये इस तरह के सिम्टम्स में पेशेंट ने ट्रीटमेंट लिया और उसके कुछ समय बाद इस सिम्टम फिर से हो जाते हैं, फिर वो ट्रीटमेंट लेता है, फिर हो जाते हैं, यानी कि ये सिम्टम बार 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 उसे आने लग जाते हैं और वो बार बार एंटीबायोटिक का या मॉडर्न मेडिसिन्स का यूज़ करता है और उसकी बॉडी उसके लिए रेजिस्टेंट हो जाती है। यानी कि हाँ, आपने कोर्स कंप्लीट कर लिया, आपको कोई इन्फेक्शन भी नहीं है, कुछ नहीं है, लेकिन फिर भी इस तरह के सिम्टम्स जो है फ्रिक्वेंटली आ रहे हैं। देन इन दैट कंडीशंस हमें क्या करना होता है कि हमें मेडिसिन्स के साथ साथ कुछ ऐसी चीज़ें अडॉप्ट करनी होती हैं जो कि इसको दूर कर सके और कुछ ऐसी चीज़ों को छोड़ना होता है जो इसे उत्पन्न करती है, यानी हमें पथ्य और अपथ्य का फॉलो करना होता है। वो कारण जो कि इसे बढ़ाते हैं उन कारणों का हमें त्याग करना होगा और जो चीज़ें इसके लिए इसको ख़त्म करती हैं, इसका शमन करती हैं, उन चीज़ों को हमें अपनाना होता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसके कारणों में। तो इसके कारणों में बहुत सारे कॉमन कारण भी बताए गए हैं, यानी कि एक्सेसिव कभी-कभी एक्सरसाइज करने से भी ऐसा हो जाता है कि यूरिन करने में दिक्कत आने लग जाती है, ऐसा नर्व कंप्रेशन की वजह से भी हो जाता है। तीक्ष्ण कुछ औषधियाँ होती हैं जिनके सेवन से भी, यानी कि मेडिसिन के यूज़ से भी, मेडिसिन के साइड इफ़ेक्ट के यूज़ में भी ऐसा आ, देखने को मिल जा सकता है। या बहुत कोई एक्सेसिव वर्क करना, जैसे कि बहुत अधिक डांस या फिर कोई अधिक किसी की राइडिंग वगैरह कर लेने से या ड्राइविंग कर लेने से भी इस तरह के सिम्टम्स आ, आ जाते हैं, या फिर अध्यशन की कंडीशन या इनडाइजेशन हो जाए तो उसके बाद भी कभी-कभी इस इस तरह के सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। कभी-कभी कोई अगर मान लीजिए किसी को किडनी स्टोन है तो भी ये सिम्टम्स देखने के लिए अक्सर मिल जाते हैं। ज़्यादा मात्रा में सॉल्ट इंटेक से भी ऐसा हो सकता है, या फिर अनहाइजीनिक कंडीशंस रख मतलब अनहाइजीनिक कंडीशन से भी ऐसा होता है कि बहुत क्लीन टॉयलेट्स का यूज़ ना करना, पर्सनल हाइजीन मेंटेन ना करने से भी इस तरह के सिम्टम्स हमारे सामने आ जाते हैं। एक्चुअल में क्या होता है कि इन सब कारणों से जो हमारे शरीर में दोष होते हैं वो प्रकोपित हो जाते हैं और यूरिन के जो पाथ होता है, रास्ता होता है, उसको अफेक्ट करते हैं और फिर यूरिन पास करने में दिक्कत होने लगती है, पेनफुल होने होने लगती है कंडीशन। अकॉर्डिंग टू दोष, जो भी दोष होते हैं उसके अनुसार हमारे सामने इसके कुछ लक्षण आते हैं, जैसे कि जो इसके ब्लैडर में बहुत पेन होना या फिर नीचे यूरेथ्रा में बहुत पेन होना और या फिर येलो और रेड कलर का यूरिन बहुत जलन के साथ और पेन पेन के साथ में पास होना, बार बार यूरिन जाना, फ्रिक्वेंट यूरिनेशन होना, यूरिन पास करने में स्टार्टिंग में यूरिन लगा तो होता है लेकिन यूरिन पास नहीं हो पाना, ऐसी कंडीशन, और ये जो आपका यूरिन ट्रैक्ट है उसमें स्वेलिंग हो जाना, पेन होना, इस या फिर यूरिन कभी-कभी चिपचिपा भी होने लगता है, इस तरह के सिम्टम्स हमारे सामने देखने के लिए मिलते हैं। तो आ, हमें दोष के अनुसार जो है वो आप जो भी डॉक्टर को दिखा रहे हैं उसके अकॉर्डिंग आपकी चिकित्सा होगी। लेकिन यहाँ मैं आपसे बात करूँगी कुछ कॉमन <clears throat> पथ्य अपथ्य के बारे में, जो कि आपको इन जनरल, मतलब अगर आपको इस तरह की दिक्कत हो रही है तो आप सब में फॉलो कर सकते हैं। सबसे बात पहले बात करते हैं अपथ्य के बारे में कि क्या चीज़ें हमें सेवन नहीं करनी चाहिए। तो पानी को कम मात्रा में पीना, ये आप अवॉइड करिए। हाइजीन, पर्सनल हाइजीन मेंटेन नहीं करने वाली चीज़ें नहीं करनी है आपको, और अनहाइजीनिक जो अन क्लीन टॉयलेट्स हैं उनका यूज़ ना करिए। और अगर बार बार कोई सिम्टम्स हो रहे हैं इस तरह के आपको, तो अपने आप से मेडिसिन ना लेकर आप सबसे पहले उससे रिलेटेड डॉक्टर को जाके दिखाइए और अंडरलाइंग पैथोलॉजी अगर कोई हो रही है तो उसे रूल आउट कराइए। अधिक मात्रा में सॉल्ट इंटेक नहीं करना है आपको और बिना डॉक्टर की सलाह के कोई मेडिसिन का यूज़ नहीं करना है, ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है। अब हम बात करते हैं कि पथ्य के बारे में कि भाई अगर ऐसा हो गया तो हमें क्या-क्या चीज़ें लेनी चाहिए, क्या-क्या चीज़ें ग्रहण करनी चाहिए जिससे हम जल्दी इससे छुटकारा पा लें। तो सबसे पहले आप अगर मान लीजिए आपको सिम्टम्स बार-बार हो रहे हैं, एक आध बार होता है तो समझ में आता है, लेकिन अगर बार-बार हो रहे हैं तो सबसे पहले आप जाइए डॉक्टर के पास में और उससे सलाह लीजिए। अगर वो कोई टेस्ट करवाते हैं तो टेस्ट करवाइए, जिससे अगर किसी पैथोलॉजी की वजह से ऐसा हो रहा है, कोई डिजीज़ बनने वाली रही है, तो वो आपकी रूल आउट हो सके। दूसरी चीज़, आपको अधिक मात्रा में पानी पीना है।
पर्सनल हाइजीन मेंटेन करनी है आपको, क्लीन टॉयलेट्स यूज़ करने हैं। अब हम बात करते हैं कुछ चीज़ों की, होम रेमेडीज़ की, जो हम घर में साथ साथ मेडिसिन के साथ साथ यूज़ कर सकते हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट होता है इसमें सीजनल फ्रूट्स के जूसेस का यूज़ करना। मतलब सीज़न के अकॉर्डिंग जो भी फ्रूट्स आ रहे हों, जैसे मान लीजिए गर्मी में आता है तरबूज, वाटरमेलन, आप उसका रस यूज़ कीजिए, गन्ने का रस का यूज़ करिए। कुछ नहीं मिले तो आप नींबू पानी का यूज़ कर सकते हैं। तो फलों के, ताज़े फलों के रसों का आपको यूज़ करना है। आपको गुड़ और आंवले का सेवन करिए, इससे गुड़ और आंवला मिलाकर लेने से बहुत अधिक फ़ायदेमंद होता है। इसमें कुछ नहीं मिलता तो हमारे घर में मुनक्का तो ज़रूर होता है, तो मुनक्का ले लीजिए और मिश्री का, मिश्री को मिला के एक पेस्ट जैसा बना लीजिए और इसको आप जो दही का ऊपर का पानी होता है उसके साथ लेना। ध्यान रखिए दही के साथ नहीं कहा मैंने आपको, दही के पानी के साथ लेने के लिए कहा। ये इस कंडीशन में बेहद फ़ायदेमंद होता है। और छोटी इलायची हमारे घर में मिल जाती हरी वाली इलायची, वो हींग और घी, इन सबको मिलाकर, मैंने कहा छोटी इलायची, हींग और घी, इन सबको मिलाकर दूध के साथ पीने से इसमें जो पेनफुल मिक्चुरेशन होता है इसमें बहुत अधिक आपकी हेल्प हो जाती है। अजवाइन के पत्ते अक्सर अजवाइन का हमारे घरों में देखने के लिए मिल जाते हैं, इसका बहुत आसानी से प्लांट मिल जाता है, आप देख नेट पे भी चाहें तो देख सकते हैं। तो अजवाइन के पत्तों का रस इस कंडीशन में बहुत अधिक बेनिफिशियल होता है। और छोटी इलायची जो होती है, हरी इलायची, इस कंडीशन के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। उसे अगर आप उसके चूर्ण को, उसके पाउडर को केले के रस के साथ देते हैं तो बेहद फ़ायदेमंद होगा। तो यहाँ मैंने आपको बताई कुछ रेमेडीज़ जो कि आप अपनी मेडिसिन्स के साथ भी यूज़ कर सकते हैं और आपको जल्दी ही इसके इफ़ेक्ट देखने के लिए मिल जाएंगे और आप इस, इन सिम्टम्स से या इस डिजीज़ से बहुत जल्दी छुटकारा पा जाएंगे। तो मैं फिर से कहती हूँ, क्योंकि ज़्यादातर चीज़ों का ट्रीटमेंट हमारे घर पे ही मिल जाता है, बस ज़रूरत है थोड़ा सा जानने की और आपको जो कारण, जिन कारणों से बीमारी बन रही है उन कारणों को छोड़ना है सबसे पहले, और जिन चीज़ों से चीज़ें ठीक होती हैं उन चीज़ों को अपनी दवाइयों के साथ थोड़ा सा ऐड करना है ताकि हमें कम समय तक दवा खानी पड़े और हम जल्द से जल्द उस बीमारी से छुटकारा पा सके। तो मैं फिर से कहती हूँ कि आप जो है मेरे दिनचर्या के सुविचार की श्रृंखला से मेरे साथ जुड़े रहिए, अपनी दिनचर्या बदलिए और स्वस्थ रहिए। धन्यवाद।